सभी किसान बंधुओं का। तो आज यहाँ पर एक और ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, यहाँ पर प्रधानमंत्री द्वारा ये लिस्ट जारी की गई है। तो इसमें जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना खरीफ की फसल है, उसमें जो तहसील स्तर है उसकी यह सूची यहाँ पर फसलों की सूची यहाँ पर तैयार की गई है। तो यहाँ पर मौसम है वो खरीफ खरीफ की फसल है 2021। तो आपकी, आपके लिए बता दें, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये कृषि विकास मंत्रालय भोपाल की तरफ से लिस्ट जारी की गई है। तो एक और चीज़ बता दें कि एमपी में अभी तक यहाँ पर जो 20 परसेंट लोग हैं उनके पैसे नहीं डले हैं जो कि इसके लिए पात्र थे, तो वो आज तक सभी, आज सभी के पैसे डल जाएँगे। 25 तारीख से पहले सभी के पैसे डलना है, तो आज यहाँ पर सभी के पैसे आज डल जाएँगे। हो सकता है कल सुबह बारह एक बजे तक सभी के पैसे दोपहर तक डल जाएँगे। और जिनके पैसे नहीं आते तो आपके लिए हम बता देते क्यों नहीं आते, क्योंकि वह यहाँ पर उस पात्र लिस्ट में यहाँ पर शामिल नहीं होंगे। तो आज हम वो सभी तहसील आपके लिए बताने वाले हैं और कौन किस किस ज़िले की वह तहसीलें हैं, सब कुछ बताएँगे कि किन किन ज़िलों में और किन किन तहसीलों में यह पैसे मिलेंगे। सबसे पहले ये जो लिस्ट ये है, 500 हेक्टेयर या उससे अधिक क्षेत्र वाली जो फसलें हैं, जो जहाँ पर ये इतनी ज़मीन में जो फसलें उगाई गई थी उनकी यह यहाँ पर सूची है। सबसे पहले अनूपपुर, अनूपपुर में यहाँ पर जो तहसील अनूपपुर खुद ही है जिला एक, वहाँ पर कोई यहाँ पर इस लिस्ट में शामिल नहीं की गई कोई भी फसल। इसके बाद जो अनूपपुर जो जिला है उसमें सिर्फ पुष्पराजगढ़ है, उसमें सिर्फ एक फसल यहाँ पर शामिल की गई, वो है कोंदो और कुटकी। और इसके बाद आप आ जाइए यहाँ पर अशोकनगर में सिर्फ चंदेरी तहसील है, उसमें यहाँ पर एक फसल शामिल की गई, वो है मूंगफली। ये आपके लिए बहुत ध्यान देने वाली बात है। इसमें से अलीराजपुर है, जिसमें यहाँ पर अलीराजपुर के लिए ही शामिल किया, जिसमें तीन फसलें शामिल की गई, कपास, ज्वार और मूंगफली। जो अलीराजपुर है उसकी जो सभी तहसीलें उनमें सभी के लिए सभी तहसीलों में यहाँ पर पैसे मिलेंगे। मतलब जो अलीराजपुर है उसकी जो सभी तहसीलें आती हैं उन तहसीलों में जितने भी किसान बंधु पात्र हैं उन सभी के लिए पैसा मिल चुका होगा। और इसके बाद इंदौर, इंदौर में अभी तक ऐसी कोई भी तहसील नहीं है, ना ही उज्जैन में, कि जिसमें यहाँ पर कोई फसल चयनित की गई हो सभी तहसीलों में। तो ऐसे इंदौर में तो शायद मुश्किल ही है इन फसलों के पैसे मिले तो कपास, ज्वार, मूंगफली। और उज्जैन में भी यही हाल है। इसके बाद यहाँ पर आता है उमरिया। उमरिया ज़िले की जो तहसीलें हैं करकेली, चंदेरिया, नौरोजाबाद, पाली, ऐसी तहसीलों में कुछ तहसीलें ऐसी हैं जहाँ पर दो तीन फसलें शामिल की गई, दो दो फसलें शामिल की गई हैं, तिलहन और कोंदो। इसके बाद कटनी कटनी ज़िले की जो सभी तहसीलें हैं, उनमें यहाँ पर जो यहाँ पर तिलहन है, सिर्फ़ एक फ़सल शामिल की चयनित की गई है तो वो है तिलहन तो इनके पैसे मिलेंगे। और इसके बाद है खंडवा खंडवा में जो सभी तहसीलें हैं, उनमें एक फ़सल ज़्यादातर शामिल की गई है, वो है कपास। मतलब जो जिन जिन किसान बंधु ने कपास का अपना रजिस्ट्रेशन किया था, उन सभी के लिए पैसे मिलेंगे। इसके बाद है गुना गुना जो कि पन्ना के पास है, लेकिन गुना में यहाँ पर कोई भी ऐसी फ़सल चयनित नहीं नहीं की गई जिसके लिए पैसे मिले। ये रिपोर्ट है दस जून की। और इसके बाद है एक और किसान कल्याण विभाग की जो यहाँ पर रिपोर्ट आई, इसमें है ग्वालियर। ग्वालियर की जो सभी तहसीलें हैं, इसमें दो फ़सलें शामिल की गई हैं, एक तो तिलहन और ज्वार। इसके बाद छतरपुर, इसमें जो सभी तहसीलें हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो तिलहन फ़सल है उसके लिए शामिल किया गया है, तिलहन और मूंगफली। इसके बाद छिंदवाड़ा छिंदवाड़ा में ज़्यादातर फ़सलें कपास, ज्वार, मूंगफली तीनों की हैं। इसके बाद जबलपुर जबलपुर में कोई भी फ़सल नहीं है। इसके बाद झाबुआ झाबुआ की जो तहसील है उनमें कपास की जो फ़सल है वह यहाँ पर शामिल की गई। मतलब कि जितनी भी वहाँ की तहसीलें आती हैं उनमें जो किसान बंधु पात्र उनके लिए कपास के पैसे उनके अकाउंट में पहुँच चुके होंगे। और इसके बाद है यहाँ पर टीकमगढ़ टीकमगढ़ में यहाँ पर जो तिलहन और मूंगफली है उनके पैसे मिलेंगे जो भी किसान बंधु पात्र हैं और पहुँच भी चुके होंगे, जिनके में नहीं पहुँचे वो कल तक पहुँच जाएँगे। तो ऐसी लिस्टें आप देख लीजिए, दमोह की हैं, इसमें सिर्फ तिलहन फसल शामिल की गई है। देवास, धार, नरसिंहपुर, निवाड़ी, नीमच, जिसमें तिलहन और पन्ना पन्ना क्षेत्र में जो फसल शामिल की गई है वो सबसे ज़्यादा है तिलहन। इसके बाद है यहाँ पर बड़वानी, यहाँ पर ज्वार, कपास तीनों फसल शामिल की गई हैं। और बैतूल बैतूल में कुछ फसलें शामिल की गई, मूंगफली, ज्वार दोनों। इसके बाद है भिंड भिंड में सबसे ज़्यादा ज्वार और तिलहन दोनों फसलें शामिल की गई, तो इनके पैसे मिलेंगे किसानों के लिए। इसके बाद मंडला मंडला में कोंदो और कुटकी की जो फसल है उसके लिए शामिल किया। इसके बाद रतलाम रतलाम में कपास की फसलें शामिल की गई, इनके पैसे मिलेंगे। बाकी ऐसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं लिस्ट पूरी। इसके बाद शिवपुरी शिवपुरी में यहाँ पर जो सभी तहसीलें हैं उनमें मूंगफली की फसलें सबसे ज़्यादा शामिल की, मूंगफली और तिलहन। इसके बाद सागर सागर में कोई भी यहाँ पर अभी तक फसल शामिल नहीं की गई, सिर्फ एक ही फसल दो तीन है जो शामिल की गई, वो है तिलहन। तो इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए सिंगरौली, होशंगाबाद, उसके बाद होशंगाबाद में एक ही फसल शामिल की गई है, वो है तिलहन की दाल। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो फसलें शामिल की गई हैं वो है वो है तिलहन और मूंगफली। तो फाइनली यहाँ पर आपने यहाँ पर लिस्ट देख ली होगी और आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पर जो पैसे हैं वो किन किन फसलों के पैसे मिले मिलेंगे और किन किन ज़िलों में, किन किन तहसीलों में। तो जिन जिन के अभी तक पैसे नहीं आएंगे वो कल तक पैसे डल जाएंगे और जिनके नहीं मिलेंगे तो आप समझ जाइए आपके पैसे नहीं डलने वाले।